हाँ जी गाइस, सो अभी सारी चीज़ें ख़त्म हो गई है। मैंने अपने एंड से ही ख़त्म करना सही समझा because बहुत ज़्यादा स्ट्रेच हो रहा था।
अगर आपको लगता है कि आप जीतते हो या अगर किसी कोच को लगता है कि सिर्फ उसी का क्लाइंट जीतना चाहिए और वो नहीं जीता, तो कम्पीट ही क्यों कर रहे हो? Why are you going on the stage in front of a जज?
गायब हो गए क्या ये? कुछ ये जाने का नाम ही नहीं लेते लॉयल ऐप्स। इनको भेजूंगा इस बार।
Singha राजपूत ने क्यों खत्म की कंट्रोवर्सी, इसके विषय में उन्होंने क्या बोला, इसके कंप्लीट अपडेट्स हम लेके आ चुके हैं। एंड आज हम अपने कई सारे इंडियन बॉडी बिल्डर्स के भी लेटेस्ट फिजिक अपडेट के विषय में बात करेंगे। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आपका दोस्त हर्ष पांडे। तो हमारी पहली अपडेट आ रही है Himanshu Sharma की तरफ से। Himanshu Sharma अपनी करंट टाइम की कंडीशन शेयर करते हुए यहाँ पर कुछ वीडियो शेयर करते हैं, जिसमें आप यहाँ पर इनके कंप्लीट अपर बॉडी से लेकर लोअर बॉडी तक की कंडीशन देख सकते हैं, जिसमें आप यहाँ पर देखेंगे कि Himanshu Sharma मस्कुलर दिख रहा है। एंड वो इस पोस्ट के नीचे एक कैप्शन में लिखते हैं, जिसमें वो यहाँ पर बताते हैं फिफ्टीन वीक्स आउट। और जैसे कि हमने आप सभी को बताया कि Sheru Classic जून मंथ में होने वाला है, तो दोस्तों यहाँ पर Himanshu Sharma ने कंफर्म कर दिया कि वो जून मंथ में होने वाले Sheru Classic दिल्ली में पार्टिसिपेट करेंगे। और आप सभी को जैसे कि हमने पहले ही बताया था कि इनके कोच हैं मुकेश सिंह गहलोत। और आप यहाँ पर Himanshu Sharma की अपर बॉडी से लेकर lower body, back and leg की भी कंडीशन देख सकते हैं कि यहाँ पर Himanshu Sharma ने अपने बॉडी में मसल मास काफी ज्यादा ऐड किया है। आप यहाँ पर इनके लेग में हैमस्ट्रिंग मसल एंड ग्लूट्स की भी कंडीशन देख सकते हैं कि काफी बेटर दिख रही है एक क्लासिक डिवीजन के बॉडी बिल्डर के हिसाब से। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है, क्या इस बार Himanshu Sharma पिछली बार जब इन्होंने कम्पीट किया था तो उसमें इनकी प्लेसिंग थर्ड नंबर पे आई थी, मतलब कि इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। तो दोस्तों एक साल के गैप के बाद ये फिर से दिल्ली में ही Sheru Classic में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। तो क्या Himanshu Sharma अपने मेडल को अपडेट कर पाएंगे कि नहीं, मतलब कि Himanshu Sharma ब्रॉन्ज मेडल से गोल्ड मेडल तक जा पाएंगे कि नहीं, आप लोग हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अब हम अपने नेक्स्ट बॉडी बिल्डर के विषय में बात कर लेते हैं। तो हमारी नेक्स्ट अपडेट आ रही है वरधान मल्होत्रा की तरफ से। जैसे कि हमने आप सभी को बताया था कि हमारे दो Indian body builder other country में जाके अपनी प्रेप की तैयारी करें। फर्स्ट जीजो जॉन, जिनके तरफ से मतलब ऑफिशियल अनाउंसमेंट हुई है, मतलब ऑफिशियल रूप से अपडेट आई, हम उन्हीं के विषय में आप लोगों को बता रहे हैं। फर्स्ट जीजो जॉन, ये दुबई में रह के अपनी प्रेप की तैयारी कर रहे हैं। सेकंड वरधान मल्होत्रा, ये भी दुबई में रह के अपनी प्रेप की तैयारी कर रहे हैं। और वरधान मल्होत्रा अपने करंट टाइम की कंडीशन शेयर करते हुए इस वीडियो को शेयर करते हैं, जिसमें आप यहाँ पर इनकी कंप्लीट अपर बॉडी की बैक एंड फ्रंट से कंडीशन देख सकते हैं। आप यहाँ पर हमारे मेंस फिजिक एथलीट वरधान मल्होत्रा की फिजिक देख सकते हैं कि जो इनके बॉडी का फ्रेम है वो भी शेप में आ रहा, मतलब कि जो इनके शोल्डर वो वाइड है एंड जो इनकी वेस्ट है वो नैरो भी दिख रही। इसके साथ आप यहाँ पर वरधान मल्होत्रा की फिजिक में देख सकते हैं कि मसल मास भी काफी ज्यादा, जिस प्रकार से हमारे Olympian champion Ryan Terry, Brandon Hendrickson and Erin Banks की कंडीशन देख सकते हैं कि इनके बॉडी में कितना ज़्यादा मसल मास के साथ ये अपने को ऑन पॉइंट स्टेज में लेके आते हैं। उसी प्रकार से हमारे करंट टाइम के इंडिया के famous men's physique athlete Vardhan Malhotra की भी आप बॉडी की कंडीशन यहाँ पर देख सकते हैं कि इनका जो ओवरऑल बॉडी का जो पैकेज होता है वो काफ़ी अच्छा यहाँ पर ऑन स्टेज में दिखता है। और जैसे कि आप सभी को पता है कि वरदान मल्होत्रा ने इसी साल मतलब कि दो हज़ार तेईस में इन्होंने अपना प्रो कार्ड जीता। प्रो कार्ड जीतने के बाद जब ये मुंबई प्रो शो में पार्टिसिपेट किए तो उसमें वो टॉप थ्री में भी आते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है, क्या वरदान मल्होत्रा दो हज़ार चौबीस से इंडिया की तरफ से मेंस फिजिक में अपने को ओलंपिया में शो कर पाएंगे कि नहीं? आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। एंड आप सभी को वरदान मल्होत्रा के लिए बेस्ट विशेष जरूर करिएगा। अब हम अपने नेक्स्ट बॉडी बिल्डर के विषय में बात कर लेते हैं। तो हमारी नेक्स्ट अपडेट आ रही है आप सभी के favourite body builder Rahul fitness की तरफ से। Rahul Fitness भी अपने करंट टाइम के कंडीशन शेयर करते हुए एक वीडियो शेयर करते हैं जिसमें वो अपने लेग की ओर फोकस करवाते हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ ही समय के बाद वो अपने मिड सेक्शन की भी कंडीशन आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। एंड हम यहाँ पर आपको इनकी कुछ फोटो भी दिखाना चाहते हैं जो कि इनकी करंट टाइम की बॉडी की कंडीशन है। तो दोस्तों आप लोगों को Rahul Fitness की ओवरऑल जो यहाँ पर ये वीडियो शेयर करते हैं एंड यहाँ पर वो अपनी फोटो के माध्यम से भी अपनी अपर बॉडी की कंडीशन आप लोगों के साथ साझा करते हैं। तो आप लोगों को Rahul Fitness की कंडीशन देख के क्या लगता है, क्या अपने Rahul fitness men's physique division से दो हज़ार चौबीस ओलंपिया के लिए क्वालिफाई कर पाएंगे कि नहीं, या फिर Rahul Fitness एक दो प्रोसो में पार्टिसिपेट करेंगे यदि उनकी मतलब टॉप थ्री या टॉप फाइव में नहीं आते या फिर मतलब उस प्रोसो को क्वालिफाई नहीं करते, तो क्या Rahul Fitness जिस प्रकार से कह रहे थे कि वो शायद क्लासिक डिवीजन में स्विच कर सकते हैं। और आप यहाँ पर वीडियो में भी देख सकते हैं कि Rahul Fitness सबसे पहले अपने लेग की कंडीशन में ही यहाँ पर इस वीडियो में आप लोगों को इंगित करते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है, क्या Rahul fitness men's physique division से दो हज़ार चौबीस ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करेंगे या फिर क्लासिक डिवीजन में वो स्विच कर सकते हैं? आप लोग हमें कमेंट करके बता सकते हैं। एंड आप लोग में से कौन कौन Rahul Fitness को मेंस फिजिक डिवीजन से ओलंपिया में पार्टिसिपेट करते हुए देखना चाहते हैं, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब हम अपने नेक्स्ट बॉडी बिल्डर के विषय में बात कर लेते हैं। तो हमारी नेक्स्ट अपडेट आ रही है क्लासिक डिवीजन के प्रो लेवल के बॉडी बिल्डर sunmeet Gill की तरफ से। sunmeet Gill भी अपने लेटेस्ट बॉडी की कंडीशन शेयर करते हैं। यहाँ पर काफ़ी सारी फोटो आप लोगों के साथ शेयर करते हैं जिसमें आप यहाँ पर इनको फ्रंट से, बैक से, अपर बॉडी से लेकर लोअर बॉडी तक इनकी प्रत्येक मसल में आप यहाँ पर अच्छी तरह से देख सकते हैं। एंड यहाँ पर sunmeet Gill कहते हैं मैं जल्द ही कमबैक करने वाला हूँ, मतलब कि जल्द ही किसी प्रो शो में पार्टिसिपेट करने वाले हैं। और इसके कुछ ही समय के बाद यहाँ पर sunmeet Gill कैप्शन में लिखते हैं sixteen weeks out I F B B pro show India. तो दोस्तों यहाँ पर sunmeet Gill ने ऑफिशियल रूप से अनाउंस कर दिया कि जून मंथ में दिल्ली में होने वाली Sheru Classic प्रो शो जो कि सात, आठ और नौ जून को प्रगति मैदान में होगा, उसमें वो पार्टिसिपेट करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों हम आपको सबसे पहले बताना चाहते हैं कि इस शो के विषय में जो पहले डेट आई थी वो आई थी चौदह, पंद्रह और सोलह जून को, जो कि अब चेंज कर दी गई है। आप लोग इसको नोट कर लीजिएगा कि अब चौदह, पंद्रह और सोलह जून को ना होते हुए ये कॉम्पिटिशन सात, आठ और नौ जून को होने वाला है, चाहे आपको वो प्रो शो हो या फिर अमेचर कॉम्पिटिशन हो। तो दोस्तों आप लोगों ने नोट कर लिया होगा। तो दोस्तों यहाँ पर sunmeet Gill ने अनाउंस कर दिया कि वो दिल्ली में होने वाले भारत प्रो शो में पार्टिसिपेट करने वाले हैं। हम आप सभी को बताना चाहते हैं कि sunmeet Gill अपने पिछले वाले प्रो शो में ये टॉप फोर के अंदर आए थे और उसके बाद उन्होंने एक अच्छा ऑफ सीजन लिया। तो दोस्तों आप लोग क्या लगता है, क्या sunmeet Gill जब वो फिर से कमबैक कर रहे हैं अपने सेकंड प्रो शो में पार्टिसिपेट करेंगे तो क्या उसमें वो अपनी प्लेसिंग में सुधार करते हुए उस शो को जीत पाएंगे कि नहीं? आप लोग हमें कमेंट करके बता सकते हैं। एंड आप सभी को sunmeet Gill के लिए बेस्ट विशेष जरूर करिएगा कि हमारे sunmeet Gill प्रो शो को जीत जाए और वो क्लासिक डिवीजन से ओलंपिया में इंडिया को रिप्रेजेंट कर सकें। अब हम अपने नेक्स्ट बॉडी बिल्डर के विषय में बात कर लेते हैं। तो हमारी नेक्स्ट अपडेट आ रही है Abhishek Yadav की तरफ से। तो सबसे पहले हम आप सभी को Abhishek Yadav के कोच के विषय में याद दिलाना चाहते हैं कि पहले Abhishek Yadav के दो कोच थे, एक इंडियन कोच, दूसरे इंटरनेशनल कोच। इंडियन कोच थे Mukesh Singh Gehlot and international coach थे ओमर बेंचुरा, जिनको Abhishek Yadav ने इन दोनों कोचों को हटा दिया। अब ये अपने न्यू कोच मुर्तुजा राशिद के साथ अपना नेक्स्ट प्रेप की तैयारी कर रहे हैं। तो उसी से रिलेटेड यहाँ पर Abhishek Yadav अपने करंट टाइम की कंडीशन आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। तो हम यहाँ पर आप सभी को बताना चाहते हैं कि Abhishek Yadav का प्रेजेंट टाइम में वेट है सत्तासी केजी और यहाँ पर Abhishek Yadav अपने ऑफ सीजन में चल रहे हैं। इनका ऑफ सीजन कब तक चलेगा? इनका ऑफ सीजन लगभग एक साल कंप्लीटली चलने वाला है। तो इसी से रिलेटेड यहाँ पर Abhishek Yadav आप लोगों के साथ अपनी फिजिक को शेयर करते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है, क्या मुर्तुजा राशिद के अंडर में Abhishek Yadav दो हज़ार पच्चीस में किसी अमेचर कंपटीशन में गोल्ड मेडल जीत के क्या वो pro card men's physique division से हासिल कर पाएंगे कि नहीं? आप लोग हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अब हम अपनी नेक्स्ट न्यूज के विषय में बात कर लेते हैं। तो हमारी नेक्स्ट न्यूज आ रही है bhuwan Chauhan की तरफ से। bhuwan Chauhan ने इंडियन कोचेस के विषय में क्या कहा तो उसको सुन लेते हैं।
Views, my views is uh, what I've always done कि अगर आप uh, if you haven't won a show and uh, you think you should win, um, just be quiet and get back to work and come up with your improvements and show up to the judges, and if they like the improvements, you'll get rewarded and then you can talk. If uh, you are talking when you are losing and you're um, अगर आप जजेस की जजिंग को क्वेश्चन कर रहे हो एंड क्योंकि आपकी प्लेसिंग वो नहीं है जो आप चाहते हो, so I think that kind like kills the purpose of the sport, which is a subjective sport, and judges are there for a reason. तो उनका उनको जॉब करने दो, आप अपना जॉब करो। एंड uh, अगर आपको लगता है कि आप जीतते हो या अगर किसी कोच को लगता है कि सिर्फ उसी का क्लाइंट जीतना चाहिए और वो नहीं जीता, तो कम्पीट ही क्यों कर रहे हो? Why are you going on the stage in front of a judge? खुद ही आप अपने जिम में ऑर्गेनाइज कर लो शो को एंड you know शीशे के सामने, मिरर के सामने जज yourself. So I don't think कि ये सब करना चाहिए।
हमारी नेक्स्ट न्यूज आ रही Singha राजपूत की तरफ से। Singha राजपूत आज अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी पे इस वीडियो को शेयर करते हैं, जिसमें यहाँ पर वो बताते हैं क्यों उन्होंने इस कंट्रोवर्सी को ख़त्म करने के लिए अपना पहला कदम उठाया एंड यहाँ पर वो किन किन लोगों को thanks कह रहे हैं उसको भी सुन लेते हैं। दोस्तों आप लोगों को आगे भी इसी प्रकार से बॉडी बिल्डिंग एंड कॉम्पिटिशन की सबसे पहले अपडेट्स चाहिए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, प्लस बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिएगा।
हाँ जी गाइस, सो अभी सारी चीज़ें ख़त्म हो गई है। मैंने अपने एंड से ही ख़त्म करना सही समझा because बहुत ज़्यादा स्ट्रेच हो रहा था और कोई पॉइंट नहीं है ऐसी चीज़ों को स्ट्रेच करके लंबा खींच के आप अपनी लाइफ से ही फोकस हटाते हो और कुछ मिलता नहीं है। बाकी मैं दो लोगों को बहुत बहुत thank you बोलना चाहूँगा जो बीच में आए और जिन्होंने बात करा के ख़त्म कराई, ईशांत और कुलदीप सिंह भैया। कुलदीप सिंह भैया को बहुत लोग जानते भी होंगे, बहुत ही रिस्पेक्टेड बंदे हैं अपने इंडस्ट्री के। So thank you so much उन दोनों को। बाकी अभी ऑल the focus, पूरा का पूरा फोकस कंपटीशन पे, जिसमें कि स्टेट में बचे हैं चार दिन, ग्यारह को है, तो ग्यारह को देखते हैं कैसा जाता है।